नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों मैं Prashant Mavani आप सभी का एडिटोरियल एंड Articleanalysis वाले इस लेक्चर में हार्दिक रूप से स्वागत करता हूँ। आज 9th जुलाई 2022 यानी कि सैटरडे के most important Editorials and Articles को हम विस्तार से समझेंगे। आज हमारे टेबल पर हैं चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। इसमें सबसे पहला जो है ये वैक्सीन के साथ जुड़ा हुआ है। टाइम्स ऑफ इंडिया का एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, इट्स अबाउट बूस्टर डोज। फिर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जियोपॉलिटिकल आर्टिकल है, the Hindu का ये आर्टिकल है और ये पूरा जो इसराइल और ईरान के बीच में जो गेम चल रही है उसके बारे में है। कुछ ऐसी चीज़ें आपको यहाँ पर जानने को मिलेगी जो अभी तक आपको शायद पता नहीं होगी। And I am sure regular students आपको ईरानियन न्यूक्लियर डील के बारे में पता है, जे सी पी ओ ए इसका एक दूसरा नाम है तो इसके बारे में पता है क्या हुआ था। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत बार एक्सप्लेन कर दी है, लेकिन यहाँ पर हम कुछ नई चीज़ें सीखने वाले हैं। Uh, the third one is the clock is ticking on the issue of energy poverty. एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है ये, राइट? uh, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है आपके सिलेबस का। If you are preparing for UPSC या फिर अगर आप स्टेट लेवल की एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप देखिए आपके सिलेबस में एनर्जी, एनर्जी सिक्योरिटी, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपके जनरल स्टडीज़ का पार्ट हैं। तो ये लेक्चर, ये टॉपिक जो है, ये आज के हमारे लेक्चर में ये जो टॉपिक है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। And the fourth one is mammoth issue. Pioneer का ये आर्टिकल है। ये हमारे जो हाथी हैं, एलिफेंट्स, उनके बारे में है। इट्स वेरी डेंजरस और सिर्फ हाथी के बारे में नहीं, it's about environment as well. तो विल टॉक अबाउट इट। आप, आप शॉक्ड हो जाएंगे जब आप इस आर्टिकल के बारे में चीज़ों को, जब इस आर्टिकल में जो चीज़ें हैं उनको जब आप समझेंगे तो ये I was shocked and I am sure you will be shocked as well. The first one, quick vax calls. Times of India का ये आर्टिकल है, right? It's about COVID-19 vaccine. Government of India ने क्या कहा, अभी कुछ दिनों पहले की ही बात है और Current Affairs का जो लेक्चर है उसमें हमने ये भी देखा था। By the way let me tell you, अगर आप नए स्टूडेंट्स हैं तो डियर फ्रेंड्स, Curiously Education जो है उसमें तीन सीरीज आती हैं। Uh, एक है Current Affairs, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ आइटम्स हैं और उसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये पर्टिकुलरली आपकी प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर ये वाला lecture editorial and Articleanalysis वाला लेक्चर आता है, ये प्योरली मेंस प्लस इंटरव्यू, फिर तैयारी कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें भी इसमें टाइम टाइम पर कवर होती है और कुछ चीज़ें आपको प्रीलिम्स की भी मिल जाती है, राइट? ऑफ कोर्स होलिस्टिक है ये। And then you have financial news analysis, ये purely economy, business, finance world के साथ जुड़ी हुई जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम डिस्कस करते हैं और ये एफ एन ए जो हैं ये कोई भी एग्जामिनेशन की तैयारी आप कर रहे हैं, economy is always strong pillar, एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है, तो उसके लिए हैं। और ये जो दोनों जो हैं ये खास करके UPSC स्टेट लेवल की एग्जामिनेशन, डिफेंस की एग्जामिनेशन, हाँ बैंक की एग्जामिनेशन की तैयारी करें तो भी आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाएगी। और ये तो है ही बैंकिंग एग्जामिनेशन के लिए एफ एन ए। बाकी I would say कि जनरल क्यूरियस इंसान हैं आप, आपको चीज़ों को जानने का शौक है, तो भी ये सीरीज़ जो है तीनों की तीनों सीरीज़ आपको बहुत काम आएगी। तो please share this lecture with other people as well. Okay, तो गवर्नमेंट ने अभी कुछ दिनों पहले Current Affairs की सीरीज़ में हमने जो डिस्कस किया था कि ये कहा कि छः महीने का इंटरवल होगा अब सेकंड और थर्ड डोज में। नाउ द थर्ड डोज जो है वो सेकंड डोज है ना, वो एसेंशियल की कैटेगरी में आता है, थर्ड जो है वो बूस्टर की कैटेगरी में आता है। लेकिन यहाँ पर सरकार को, जब से सरकार ने ये बूस्टर प्रोग्राम के बारे में सोचना स्टार्ट किया, जब से इसका इंसेप्शन हुआ है, जब से ये स्टार्ट हुआ है, इंसेप्शन यानी कि बिगिनिंग, तो तब से ही गवर्नमेंट को ये छः महीने का इंटरवल जो है वो तय कर देने की ज़रूरत थी। पिछले एक साल के अंदर बार बार टाइमलाइंस जो है वो चेंज हुए। इट्स सो कंफ्यूजिंग, राइट। मुझे भी कई बार कंफ्यूजन होती है, मैं इतने Current Affairs और सारी चीज़ें पढ़ता रहता हूँ तो भी कई बार मुझे भी पता नहीं चलता कि एग्जैक्टली कितना गैप रखा है सरकार ने। स्टार्टिंग में तो ऐसा भी था कि जो टॉप गवर्नमेंट के एक्सपर्ट्स हैं वो कहते थे कि हमें तो कोई बूस्टर डोज की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, दो डोज में सारी चीज़ें जो हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। लेकिन मुझे आज भी याद है, पुराने अगर मेरे लेक्चर्स अगर आप देखते आए हैं तो आपको पता होगा बहुत टाइम पहले, राइट, कोविड जब चल रहा था उस टाइम पर, जब वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई उस टाइम पर ही हमने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल डिस्कस किया था। उसमें बताया था कि कैसे फर्स्ट एंड सेकंड डोज जो है उसको देने के बाद आपको थर्ड और फोर्थ बूस्टर डोज देने पड़ेंगे, and that that will be all, like fourth dose तक चीज़ें जो है वो सॉर्ट आउट। कुछ ऐसे रेयर देश हैं जो फिफ्थ डोज के बारे में भी बात कर रहे हैं, लेकिन फोर डोज जो है वो काफ़ी सारे डेवलप्ड देशों में दिए गए। फॉर एग्जांपल अभी हमारे एक स्टूडेंट हैं, सऊदी अरेबिया में रहते हैं, तो उनकी एक कमेंट मैंने पढ़ी थी, उन्होंने कहा कि सर मैंने अपना फोर्थ डोज भी ले लिया है। शायद आपने भी वो कमेंट पढ़ी होगी, वो हमारे एक रेगुलर स्टूडेंट है। तो this is just one example के कई सारे देश में फोर्थ डोज जो है वो भी दिया जा चुका है, और हमारे देश में पहले ये कहता था कि सेकंड डोज की भी ज़रूरत नहीं होगी। फिर सरकार ने क्या किया, पहले नौ महीनों के गैप को रखने की बात बताई, उसके बाद जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हैं तो उनके लिए तीन महीनों का गैप किया, उसके बाद फिर छः महीनों का गैप अब कर दिया है फाइनल, राइट। तो लेट्स होप कि ये अब जो गोल पोस्ट हैं ये और ज़्यादा चेंज ना हो, सरकार कोई एक पर्टिकुलर टाइम जो है वो फिक्स करके वैक्सीनेशन की तरफ, बूस्टर डोज की तरफ आगे बढ़े। It is very very important. और वैक्सीन अगर आपको मिल गई तो ऐसा नहीं है कि इन्फेक्शन नहीं होगा, इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन it will be in a very very mild form. और ख़ास करके जो लोग जिनको दूसरी बीमारियां हैं, कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, blood pressure, kidney, lungs etcetera, तो इन सारी बीमारियां वाले जो लोग हैं उनको तो बूस्टर डोज देने की एक you know it's a need of the hour. इसको अर्जेंटली हमें इनको टारगेट करके आइडेंटिफाई करके उनको बूस्टर डोज प्रोवाइड करना है। नए ओमिक्रॉन के वेरिएंट्स भी आ चुके हैं, B A dot five, B A dot four, और इंडिया जो है ये B A dot two point seven five जो है इसको क्लोजली मॉनिटर कर रहा है। कहते हैं कि ये ओमिक्रॉन के ये जो नए सब वेरिएंट्स हैं ना, B A point five, B A point four जो हैं, ये ज़्यादा ऐसे कंटेजियस हैं, यानी कि ये फटाफट फैल जाते हैं और लंग्स को काफ़ी ज़्यादा टारगेट करते हैं। साउथ अफ्रीका में एक स्टडी कंडक्ट की गई और पता चला ऑफकोर्स कि वैक्सीनेशन जो है it protects, right, और बहुत सारी स्टडीज़ में ये चीज़ हमें देखने को मिली है कि vaccination is definitely it's like you know it's prevention is better than cure. तो वैक्सीनेशन इज प्रिवेंशन, फिर बाद में हो जाए that will be cure, और क्योर हमेशा पेनफुल और लेंथी रहता है। बूस्टर के लिए और ज़्यादा पब्लिक मैसेजिंग की ज़रूरत है। अभी कुछ दिनों पहले भी हम बात कर रहे थे कि सोशल मीडिया और जो कॉलर ट्यून्स हमारी थी, मैसेजेस के माध्यम से, एसएमएस के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, आज हमारे पास कितने सारे कम्युनिकेशन के साधन अवेलेबल हैं। तो we can you know restart this campaign. और एक गलती जो सरकार ने की वो ये है कि जो एडल्ट्स हैं उनके लिए वैक्सीनेशन की प्राइस रखी है, it should be free. आप एक बार फ्री कर दीजिए, you will find people will start taking booster dose, और जैसे ही लोग बूस्टर डोज लेंगे तो दूसरे लोग भी बूस्टर डोज लेना स्टार्ट कर देंगे। और we can do that thing as well. आपको याद होगा चेतन भगत का एक आर्टिकल बहुत समय पहले हमने डिस्कस किया था, उसमें एक इंटरेस्टिंग उन्होंने फैक्ट हमारे साथ शेयर किया था, राइट। एक इंटरेस्टिंग ऐसा वो बताया था कि let's say एक, एक जो बैंड होता है ना, रिस्ट बैंड, ऐसा दिया जा सकता है कि उसमें let's say number three लिखा हो या फिर नंबर फोर लिखा हो, राइट, या फिर let's say booster लिखा हो, एंटी कोविड, ऐसा कुछ भी, राइट, विद इंडियन फ्लैग और समथिंग, ऐसा कुछ हम कर सकते हैं कि अगर आप बूस्टर डोज लेते हैं तो फिर आपको वो हाथ में बैंड दिया जाएगा, you can wear it, you can flaunt it, आप दूसरों को दिखा सकते हैं, it will inspire other people के वो भी ऐसे बूस्टर डोज लेकर आए। तो ये हमारे देशवासी को, देशवासियों के लिए ही अच्छा है, इज़न्ट it? आप देखिए यूएसए में सौ में से 39 लोगों ने थर्ड डोज ले लिया है, यूके में 59 लोगों ने सौ में से 59 लोगों ने बूस्टर डोज ले लिया है। हमारे देश में सौ में से सिर्फ 3.32 लोगों ने ही, यानी कि 3-4 लोगों ने ही ये बूस्टर डोज लिया है। आ, और हमारे पास जो डोजेस है ना वो कुछ समय में एक्सपायर होने वाला है, तो वेस्ट होने से तो अच्छा ये फ्री में हम दे दें। और ये जो स्लो डिसीजन मेकिंग है, it's not helping, we need to be bit fast, right. फटाफट डिसीजन लेके फटाफट इसको फ्री डिक्लेयर करके आप uh, स्टार्ट कर दीजिए। कोविड की वैक्सीनेशन जो है उनको लोगों को देना स्टार्ट करना जल्द से जल्द। और हेट्रोलॉजियस बूस्टिंग, तो इसमें ऐसा है कि आपने कोविशील्ड ली है तो आपको कोवैक्सीन का बूस्टर डोज दिया जाएगा, कोवैक्सीन ली है तो कोविशील्ड का आ, ये है। फिर हमने मैंने एक वीडियो भी बनाया था कोब्रेवैक्स का, राइट, तो ये नहीं देखा है वीडियो तो check it out, I post the link here, you can click here and watch this video, Corbevax वाला वीडियो। तो ये हेट्रोलॉजियस बूस्टर जो है इसको अभी फाइनल नोट मिलना बाकी है। So that's everything as far as this vaccine is concern. बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी, इजंट इट? तो अब इस विषय को विराम देते हैं। Let's move on to next interesting topic, the shadow war between Israel and Iran. The Hindu का ये आर्टिकल है आपकी स्क्रीन पर। ये फ्लैग जो है this is flag of Israel, this is flag of Iran. और आपकी स्क्रीन पर ये अरेबियन पेनिनसुला आपको नज़र आ रहा है, right. This is West Asia region. तो यहाँ पर एक बहुत ही ताकतवर देश है, right. Iran is a very powerful country, इसको अंडर एस्टिमेट करना जो है दैट्स ए बिग गलती। तो ये है Iran, you can see Iraq here. मैं सारे देश जो हैं वो आपको एक बार दिखा देता हूँ। दिस इज़ कुवैत, यहाँ पर एक छोटा सा देश है, राइट, बहरीन इसका नाम है। देन यू हैव कतार, ये रहा यूएई, ये रहा ओमान, ये रहा यमन, ये रहा सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया के बारे में हमने Current Affairs में क्या बात की थी कि जो हज की यात्रा है उसकी शुरुआत हो चुकी है, राइट। तो ये रहा मदीना, ये रहा Mecca, right, sorry this is Jeddah, right, this is Mecca here. तो मक्का से मदीना ये हज की यात्रा होती है। तो this is Saudi Arabia here. फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस इज जॉर्डन, ये रहा सीरिया। सीरिया थोड़ा बड़ा है लेकिन यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, बट आपको जस्ट ये चीज़ों को एक बार देखना है। Here you can see Palestine, और ये वाला जो है दिस इज़ इसराइल, एंड ये वाला जो है इजिप्ट है। इजिप्ट जो है वो इसके साथ एक बॉर्डर शेयर करता है। And that's basically everything, right. बाकी कुछ देश हैं जैसे कि सूडान है और इरिट्रिया है, लेकिन ये सारे फिर अफ्रीका में आ जाते हैं। Egypt is also part of Africa. बाकी यहाँ तक जो बॉर्डर हमने देखी, राइट, इसराइल तक जो है this is like West Asia. ये Israel is like the last country as far as West Asia is concerned. बाकी अरबिक देशों को देखें तो इजिप्ट भी अरबिक देश कह सकते हैं, सूडान जो है वो भी एक इस्लामिक कंट्री है and things. Anyway, not going too much into it. अब आपको पता चल गया है ये लोकेशन, राइट। तो ये रहा ईरान, ये रहा इसराइल, हम प्रीडोमिनेंटली इसकी बात करने वाले हैं। And then we will add Saudi Arabia, और फिर ये यमन की बात भी हो सकती है, ये ओमान एक्सेट्रा, डिपेंड्स के हमारे पास कितना समय और कितनी गहराई में हम जा पाते हैं। आपकी स्क्रीन पर जो ये तस्वीर है, जो ये इंसान है, इनका नाम है मोहम्मद रेज़ा पहलावी।
ये ईरान के राजा थे, द शाह ऑफ ईरान। फिर ये जो आप देख रहे हैं व्यक्ति, राइट, तो ये लेफ्टिनेंट जनरल थे हसन तोफानियान, और ये जो हैं ये ईरान के deputy minister of war and armaments थे। फिर आपकी स्क्रीन पर ये जो तस्वीर है ये इजराइल के प्राइम मिनिस्टर थे, इनका नाम है मेनाशेम बेगिन। अब ये तीनों को आपने देख लिया, राइट, एक बार फिर से देख लीजिए, राइट। तो ये हैं राजा, ये हैं उनके मिनिस्टर और ये इजराइल के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं। अब आगे बढ़ते हैं, जुलाई 1997 की बात है। जो राजा साहब हैं वो अपने डेप्यूटी को कहाँ पर भेजते हैं? वो भेजते हैं इजराइल। और ये हम बात करें ईरान, ईरान के राजा जो हैं वो ईरान के एक deputy minister of war and armaments को इजराइल भेजते हैं, क्योंकि वहाँ पर एक लिकुद गवर्नमेंट, लिकुद वहाँ की पार्टी है, तो लिकुद गवर्नमेंट जो है, ये जो बेगिन साहब हैं तो वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। एक नई सरकार जो है वहाँ पर उसकी स्थापना हुई और एक बहुत ही सीक्रेट बातचीत हुई इजराइल और ईरान के बीच में। And pay attention here, this is July, right. थोड़ा आपको ध्यान यहाँ पर रखना पड़ेगा, राइट। जुलाई अप्रैल, जुलाई 1977 की बात है और यहाँ पर देखिए अप्रैल की हम बात करें तो नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी सेवन अप्रैल में क्या हुआ था, शाह जो हैं, राजा जो हैं, यानी कि ईरान जो हैं, ईरान ने छः ऑयल फॉर आर्म्स की एक डील साइन की थी, राइट। और इसमें यह था कि इससे पहले की जो लेबर गवर्नमेंट थी इसराइल की, तो उसने ये साइन किया था, लेकिन फिर सरकार बदल गई, as we talked about, right, कि इलेक्शंस हुए तो जुलाई में फिर मिनिस्टर साहब को भेजा गया और फिर एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ जिसका नाम था फ्लावर, पुष्पा, पुष्पराज <laughs> फ्लावर समझा है क्या? No, it's not that flower. एक ऐसी डील हुई कि इसराइल जो है वो अपनी कुछ सरफेस टू सरफेस मिसाइल जो हैं उसको थोड़ा मॉडिफाई करेगा और मॉडिफाई करके ये चीज़ वो ईरान को देगा। ये मिसाइल जो है इसराइल ईरान को बेचेगा, बदले में क्या मिलेगा? बदले में उनको मिलेगा oil. General Toufanian's mission was to ensure that the change of the government in Israel would not affect the deal. उनका मेन मिशन ये था कि जो नई सरकार आई है तो ये नई सरकार जो है वो पुरानी डील जो है उसको कैंसिल ना कर दे। फिर उनकी मुलाकात वहाँ पर होती है मेजर जनरल एजर वाइजमैन से। ये डिफेंस मिनिस्टर थे बेगिन गवर्नमेंट के, और दोनों के बीच में जो मिलिट्री को प्रोडक्शन लाइन है उसके बारे में एग्रीमेंट हुआ, बातचीत हुई और इसराइल जो है वो उसमें टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करने वाला था और ईरान जो है वो पैसे और टेस्ट की साइट्स जो है वो प्रोवाइड करने वाला था। ये सारी चीज़ें जो हैं the secret war with Iran नाम की एक किताब है, रोनन बर्गमैन में हमें देखने को मिलती है। और कहते हैं कि ये जो 700 किलोमीटर रेंज वाली जो surface to surface ballistic missile Iran को देने की जो बात थी, तो ये न्यूक्लियर वॉरहेड भी कैरी कर सकती हैं। ऐसी कैपेसिटी वाली मिसाइल्स जो हैं वो इजराइल ईरान को देने वाला था। दोस्तों, अगर आपको इस क्षेत्र के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें पता है तो अभी तक जो चीज़ें मैंने आपको बताई it would be very shocking for you. क्यों पता है? क्योंकि स्टार्टिंग में जो मैंने आपको बताया ना, ये map, not map sorry flag, right, the shadow war, एक लंबे समय से अगर आप मेरी तरह थोड़े बहुत जासूसी वाले फिल्म और स्पाई फिल्म्स और ये सारी चीज़ें और मज़ा आता है तो आपने मोसाद का नाम ज़रूर सुना होगा। जैसे हमारे देश की आर एन ए डब्ल्यू है ना, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, तो वैसे इसराइल की मोसाद है और बहुत सारे ऐसे मिशंस उन्होंने किए हैं। इसमें ईरान को काफ़ी टारगेट किया है। ईरान और इसराइल जो है ये आर्च एनिमीज़ है, लाइक इंडिया पाकिस्तान की दुश्मनी से भी नेक्स्ट लेवल पर उनकी दुश्मनी है, तो यू कैन इमेजिन. तो ऐसा वक्त होने वाला था, ऐसा ऐसा हो सकता था नाइनटीन सेवेंटीज़ में कि ईरान को न्यूक्लियर वेपन्स जो है ना वो इसराइल ही प्रोवाइड कर दे करने वाला था, ऐसा ऐसा लगता था। लेकिन फिर इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ, जिसको ईरानियन रेवोल्यूशन कहते हैं। 1979 में ये हुआ था। और ये जो शाह है ना, उसके बारे में मीन्स वहाँ के लोग तंग आ चुके थे इसके। अब अगेन मैं उसकी गहराई में नहीं जा रहा हूँ, वरना ये पूरा एक अलग ही लेक्चर इस ईरान का ही हो जाएगा। तो आप समझ लीजिए अमेरिका के जो अमेरिका जो है वो ईरान के राजा को संभालते थे, कठपुतली की तरह ये राजा काम करता था। और वहाँ के लोग जो है वो परेशान हो गए थे, रिलीजियस लीडर्स और बड़े बड़े जो बिजनेस वाले लोग थे वो फिर परेशान हो गए थे कि ये तो कठपुतली है, ये राजा राजा नहीं है, जो ईरान जो अमेरिका कहता है वही चीज़ ये करता है। तो इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ और चीज़ें जो है वहाँ पर चेंज हो गई, और इतनी चेंज हो गई कि एक ऐसा देश जो इसराइल का एक मित्र देश था, अमेरिका का मित्र देश था, अब ये अमेरिका का सबसे टॉप एनिमी बन गया, राइट। ये ईरानियन रेवोल्यूशन की वजह से पूरा पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो यहाँ की चेंज हुए। बट जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि ईरान जो है ये रिसोर्स वाइज, जियोग्राफी वाइज और पॉपुलेशन वाइज एक बहुत ही पावरफुल देश हैं। और सऊदी किंगडम जो है, सऊदी अरेबिया जो मैंने आपको दिखाया, तो सऊदी अरेबिया जो है वो सुन्नी मुसलमानों का देश है और ईरान जो है वो फिर शिया मुसलमानों का देश है। तो ये शिया वर्सेस सुन्नी वाली जो चीज़ें चल रही थी अब एक नेक्स्ट लेवल तक पहुंच गई। For the Sunni Gulf monarchies, जितने भी सुन्नी मोनार्कीज थे, सऊदी अरेबिया सबसे बड़ा है, उसके बाद आप यूएई पकड़ लीजिए, Then you have this Qatar and other countries. तो ये सारे देश जो हैं वो भड़क गए, ये सारे देश जो हैं वो दे वर लाइक कि ये तो अब you know ये शिया थियोक्रेटिक रिपब्लिक जो बना है नया देश, तो अब तो यहाँ पर इश्यूज क्रिएट होंगे, तो फिर उनको ग्रुप बनने की ज़रूरत बढ़ गई। और इसराइल जो हैं, जो न्यूक्लियर वेपन सप्लाई करने वाला था, जैसे मैंने आपको बताया नाइनटीन सेवेंटीज़ में ईरान को, अब उनका सबसे बड़ा दुश्मन हो गया। और अब उसकी यही कोशिश है, फॉरेन पॉलिसी का मेन टारगेट यही है कि कुछ भी हो जाए ईरान के पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अभी यहाँ का सबसे, अगर जो कहते हैं ना कि अल्फा मेल टाइगर कौन है इस एरिया का, तो that is Israel. सबसे ताकतवर इसराइल है अभी। लेकिन अगर ईरान के पास आ गया ये न्यूक्लियर वेपन, तो फिर ईरान भी एक कंटेंडर हो जाएगा, एक चैलेंजर बन जाएगा। तो इसराइल ऐसा बिल्कुल नहीं चाहेगा। तो इसराइल ने एक ऑक्टोपस डॉक्ट्रिन, अब ये समझ लीजिए आप what is octopus doctrine. Octopus आप जानते हैं ना, वो ऐसा सिर रहता है उसका और बहुत सारे ऐसे हाथ रहते हैं, टेंटिकल्स जिसको कहते हैं। तो ऑक्टोपस जो हैं, ऑक्टोपस डॉक्ट्रिन में ये है कि सिर्फ उनके टेंटिकल्स यानी कि उनके जो हथियार है, उनके जो हाथ है, उस पर ही अटैक मत कीजिए, उसके हेड पर यानी कि जो उसका दिमाग है उसको भी टारगेट कीजिए। दिमाग in the sense top leadership. Let's say कोई साइंटिस्ट है जो न्यूक्लियर वेपन्स बना सकते हैं, जैसे हमारे देश के एपीजे कलाम साहब थे, राइट, मिसाइल मैन। तो ऐसे जो साइंटिस्ट हैं ना ईरान के, उनको चुन चुन कर मार डालो। उनका दिमाग ही ऐसे जो लोग हैं वो होना ही नहीं चाहिए जो उनके लिए ऐसे वेपन्स बना सके। उनकी आर्मी को, उनके स्पाइज को, ये सारी चीज़ों को तो टारगेट करना ही है, लेकिन इनको भी नहीं छोड़ना है। तो ये चीज़ जो है वो इसराइल ने स्टार्ट की और तब से एक शेडो वॉर जो है ये दोनों के बीच में एक लंबे समय से चल रहा है। और इसकी वजह से अब एंटी ईरान एक्सिस भी बन गया है। तो इसमें यूएसए हैं, इसराइल हैं, और ये पहले जो इसराइल के दुश्मन देश थे, ये पैलेस्टाइन को सपोर्ट करने वाले सऊदी अरेबिया एक्सेट्रा, अब ये इसराइल के मित्र देश बन चुके हैं, क्योंकि उनके लिए कॉमन एनिमी है, that is Iran. Qasem Soleimani नाम के एक उनके बहुत ही, जैसे हमारे देश के अजीत डोभाल हैं, तो उतने ही फेमस, उतने ही इम्पोर्टेंट ईरान के एक कासिम सोलेमानी को अटैक किया गया, उनको मार दिया गया। ये कुछ आप समझ लीजिए एक डेढ़ साल पहले पुरानी बात है। जेसीपीओए की गहराई में मैं नहीं जाऊंगा, मैंने कई बार इस चीज़ को समझाया है, राइट। ये सारी चीज़ें 2015 तक सारी चीज़ें जो हैं वो सही चल रही थी, फिर आते हैं मिस्टर ट्रंप और उन्होंने मैक्सिमम प्रेशर वाली चीज़ों को स्टार्ट किया और ईरान ने फिर कहा कि हम मैक्सिमम रेजिस्टेंस करेंगे। और 2015 में जो सिचुएशन थी आज और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो चुकी है थैंक्स टू मिस्टर ट्रंप।
अब देखते हैं कि अलग अलग स्टेक होल्डर्स जो हैं वो यहाँ पर ये जियोपॉलिटिकल वॉर्टेक्स जो हैं ये अपने आप में बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिचुएशन बन चुकी है। तो अब देखते हैं कि अब ये सॉल्व कैसे होगा, क्या स्टेप्स उठाए जाते हैं। बट मुझे नहीं लगता कि it's going to be that easy, right. आज भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं and it will take time. चीज़ें जो हैं 2015 में ऐसा लगा कि ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा, लेकिन ट्रंप साहब ऑनेस्टली राइट, ट्रंप के आने के बाद और ट्रंप जो है वो इसराइल और सऊदी अरेबिया इनके मित्र देश हैं, राइट, तो यूएसए जो हैं वो इनकी सुनकर फिर इसने जेसीपीओए जो है उसमें से स्टेप आउट कर दिया और फिर चीज़ें और ज़्यादा मैसी हो गई। तो लेट्स होप कि आगे क्या होता है देखते हैं, कि लेट्स होप कि चीज़ें जो हैं वो सही हो जाए। लेकिन I am sure आज की इस डिस्कशन से आपको पुरानी स्टोरी भी पता चल गई होगी, ठीक है। मुझे ये आर्टिकल भी बहुत पसंद आया, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, राइट। एनर्जी पॉवर्टी एक नया कॉन्सेप्ट आज हम समझेंगे। इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल है। अभी जी सेवन की जो समिट हुई, कहाँ पर हुई थी ये? ऑप्शंस दे रहा हूँ आपको, राइट आंसर बताइएगा। यूके, जर्मनी, फ्रांस या फिर इंडोनेशिया, ये चार देश में से कहाँ पर हुई थी जी सेवन की समिट, बताइए। तो ये जो जी सेवन की समिट हुई दोस्तों, तो इस समिट में कमेंट सेक्शन में बाय द वे आपको आंसर देना है। तो जी सेवन की समिट में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने जो एनर्जी पुअर कंट्री है उनके लिए आवाज़ उठाई, उनके लिए मोदी साहब ने या फिर आप कह सकते हैं भारत ने बहुत ही इंपॉर्टेंट एक स्टैंड लिया है। The need for the impoverished to be able to access energy as much as the rich global north. जो पैसे वाले देश हैं वो तो एनर्जी एक्सेस कर लेते हैं, लेकिन जो इम्पॉवरिश्ड, जो गरीब देश हैं, उनको भी एनर्जी का एक्सेस मिले, अच्छे दामों में एनर्जी वो खरीद सके, इसका डिस्ट्रीब्यूशन कर सके, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और एनर्जी पुअर पीपल जो है वो हर जगह पर आपको लैटिन अमेरिका में, एशिया में, अफ्रीका में देखने को मिलेंगे। और कहते हैं कि कुछ दुनिया में तीन बिलियन लोग ऐसे हैं जो एनर्जी पुअर हैं, और इसमें साउथ एशिया की ही अगर बात करें तो एक बिलियन लोग ऐसे हैं जो एनर्जी पुअर हैं। एनर्जी पुअर यानी कि वो एनर्जी अफोर्ड ही नहीं कर सकते, पेट्रोल, डीजल, इलेक्ट्रिसिटी और ये सारी चीज़ें, particularly fossil fuel. And we know कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो भी फॉसिल फ्यूल से ही पैदा होती है, राइट, कोयले से। मीन्स दूसरे भी सोर्सेज हैं, लेकिन ज़्यादातर हमारे देश में तो कोयले से ही पैदा होती है। इंडिया का बिल देखिए आप, ये जो मार्च थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक का हमारा बिल जो है एक साल का हो गया 119 बिलियन डॉलर्स। और इसमें बिल में इतना ज़्यादा उछाल इसलिए देखने को मिला है because of this war. We know it very well के फरवरी से जब से वॉर की शुरुआत हुई तब से पहले ऑयल की प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो गई, और टेंशन जब भी बढ़ते थे तो ऑयल की प्राइस जो है वो थोड़ी अप हो जाती थी। कुछ हमारे रिफाइनर्स जैसे कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने भी अब डिस्काउंटेड ऑयल जो मिल रहा है रशिया से क्रूड ऑयल, तो उसको ज़्यादा खरीदने की शुरुआत कर दी है, ताकि ये जो पेट्रोल और डीजल और दूसरी जो टर्बाइन फ्यूल एविएशन के लिए जो यूज़ होता है, तो जितना चीप प्राइस में हम खरीद सके उतना अच्छा है हमारे देश के लिए, हमारी इकोनॉमी के लिए। लेकिन ये जी सेवन देश जो हैं वो ये बिल्कुल नहीं चाहते, उनको ये बिल्कुल पसंद नहीं है। उनका कहना ये है कि रशिया का ऑयल जो है, एक बूंद जो है ना, वो भी ग्लोबल सप्लाई सिस्टम का पार्ट नहीं होनी चाहिए। अब अगर ये लोग इस फ्लो को चौक होल्ड करेंगे, इसको कम्प्लीटली बैन करने की बात कर रहे हैं, तो इससे ऑयल की प्राइस कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और बहुत सारे ऐसे देश हैं जिसमें श्रीलंका जैसी सिचुएशन हो सकती है। आज सुबह ही जो Current Affairs हैं उसमें मैंने आपको बताया था श्रीलंका के बारे में। तो आज का यानी कि आज मैं जब ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इट इज़ संडे राइट, ये नाइन्थ जुलाई वाला लेक्चर है। कल मैंने टेलीग्राम में भी बताया था कि I was not able to record this lecture because of you know के I am recovering from an injury, तो थोड़ी बहुत चीज़ें जो हैं वो उस तरफ आई वाज लाइक हॉस्पिटल वगैरह, तो उसकी वजह से मैं नहीं आ पाया था। But I got very means free हुआ तो इट वाज वेरी लाइट, तो इसलिए कल ये लेक्चर नहीं आ पाया। बट आज संडे है, संडे है तो yes we can go through it, right? It will take what thirty minutes for you guys to go through it. तो I am sure means आपको पता ही है what's going on with my life, तो थोड़ा बहुत आप एडजस्ट कर लेना, ठीक है। तो आज का यानी कि टेंथ जुलाई वाला जो है ना Current Affairs, उसमें मैंने श्रीलंका के बारे में बात की। तो ऑयल की प्राइस और ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो ये बहुत सारे ऐसे देश हैं जिसमें एनर्जी शॉक्स आ सकता है, डिस्ट्रप्शन हो सकता है, उसकी इकोनॉमी डिस्ट्रॉय हो सकती है। और दूसरी तरफ ऐसा भी हो सकता है कि रशिया और चाइना की गैंग जो है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाए। आप उन पर सैंक्शंस लगाने की बात करें, फिर ये दोनों देश जो हैं वो मिलकर एक parallel international oil market create कर देंगे, फिर आप क्या करेंगे? और ऑयल को इतना ज़्यादा वेपनाइज करना जो है वो सही नहीं है। और रशिया के बारे में ये एक पॉइंट नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप समझ लीजिए इसको कि दुनिया में जो टोटल ऑयल प्रोडक्शन है ना उसका 12.6%, लगभग आप याद करने के लिए 13% भी कह सकते हैं, एग्जामिनेशन में भी नियरली 13% लिखेंगे तो इट्स ओके। स्पेसिफिकली लिखना चाहें तो 12.6% आप मेंस एग्जामिनेशन में लिख सकते हैं। कितना ये क्या है, ये रशिया का प्रोडक्शन है, जो टोटल है वर्ल्ड का जो प्रोडक्शन है, वर्ल्ड का प्रोडक्शन जितना भी होता है तो उसमें से 12.6% प्रिसाइसली और रफली 13% जो है वो रशिया पैदा करता है। तो आप सोचिए कि अगर आप ऑयल के पर बैन, रशियन ऑयल पर बैन लगाएंगे तो इसकी प्राइस कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और दूसरी चीज़, जो एनर्जी डेफिसिट कंट्रीज़ हैं, इकोनॉमीज़ हैं, जिनके पास ऑयल और ये सारी चीज़ों का एक्सेस उतना नहीं है, तो उनको इंसुलेट, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए आप क्या कर रहे हैं? जी सेवन देशों ने कुछ किया है इनके लिए? The answer is no. इनके लिए कुछ कीजिए, उसके बाद ये बैन लगाइए।
बहुत सारे एक्सपर्ट्स का कहना है कि जो यूक्रेन प्रीमियम हम पे कर रहे हैं दैट इज़ 22 डॉलर। इसका मतलब समझ लीजिए, यूक्रेन प्रीमियम का मतलब यह है कि जब से ये वॉर की शुरुआत हुई है और जब से ये सैंक्शंस और ये सारी चीज़ें आई हैं तो इसकी वजह से 22 डॉलर प्राइस जो है ऑयल की बढ़ चुकी है, ग्लोबल क्रूड ऑयल की। तो ये 22 डॉलर जो बढ़े हैं इसको यूक्रेन प्रीमियम कहते हैं। तो इतने तो हम एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं और इसमें और ज़्यादा बैंड लगाकर इसको और ज़्यादा यू नो प्रीमियम बनाने की या फिर इसको और ज़्यादा एक्सपेंसिव बनाने की बात जो है वो जी सेवन देश कर रहे हैं। एक बात तो हकीकत है कि अब एनर्जी की बात करें हम तो चीज़ें जो हैं वो एशिया के पक्ष में शिफ्ट हो चुकी है, right, energy as far as energy is concerned, और ख़ास करके ये फॉसिल फ्यूल और इन सारी चीज़ों की बात है। लेकिन आज भी ये जो वर्ल्ड एनर्जी सिस्टम है उसको ये अटलांटिक देश, यूएसए, यूके, ये सारे देश जो है ना, ये सारे देश ही अपनी नैरेटिव्स उनको जो चाहिए, उनके देश को, उनके जियोपॉलिटिक्स को, उनके इकोनॉमी को जो चीज़ें सूट करे उस हिसाब से वो डिसीजंस लेते हैं। आज भी आप देख लीजिए एनर्जी मार्केट में कौन सा, कौन सी करेंसी, किसका सिक्का सबसे ज़्यादा चलता है, अमेरिका का। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है वो भी यूएसए और यूके और इन सारे देशों, जी सेवन देशों को ध्यान में रखते हुए डिसीजंस लेती है। तो जी ट्वेंटी, ब्रिक्स जैसे ग्रुप्स जो हैं उनको यहाँ पर एक स्टैंड उठाने की डेफिनेटली ज़रूरत है। The world truly needs, right, एक ग्लोबल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हमें चाहिए जो energy transition, energy access, energy justice, energy और क्लाइमेट, इन सारी चीज़ों को लेकर एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन की हमें आवश्यकता है, वरना ये वेस्टर्न वर्ल्ड का जी सेवन का दबदबा जो है वो कभी ख़त्म नहीं होगा। और अब देखिए इंडिया और चाइना जो है इसमें कितने लोग रहते हैं, 3 बिलियन एनर्जी कंज्यूमर्स यहाँ पर रहते हैं। जस्ट इमेजिन कि ये दोनों देश मिलकर नेगोशिएशन टेबल पर जाए, ये दोनों देश अगर एक बार जेन्युइनली अगर सोचिए आप एक बार ये दोनों देश मिलकर ऑयल प्रोड्यूसर्स से कहें कि इतने नहीं इतने पैसों में देना पड़ेगा, तो आप क्या करेंगे? मीन्स बहुत टफ नेगोशिएशन। और हम जॉइंट में अगर चीज़ों को ख़रीदें कि आप हमारा ये ऑयल है ना, कोई बात नहीं, आप इंडिया में भेज दीजिए, चाइना अगर ये कहें कोई बात नहीं, और दूसरी तरफ से आ रहा है तो कह देंगे कि कोई बात नहीं, आप शंघाई में भेज दीजिए, हांगकांग में भेज दीजिए, इट्स ओके, हम इंडिया के साथ तो शेयर कर लेंगे। और फिर दूसरे देश जैसे कि इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका, टर्की जैसे वो बड़े देशों को भी इसमें इन्वाइट किया जा सकता है। तो ये 5-6 देश मिल जाए ना, इंडिया, चाइना और ये इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका, टर्की, तो ये ऑयल प्रोड्यूसर्स जो है ना वो उनको हम जेब में लेकर घूम सकते हैं, इतना पावर हम एग्जर्ट कर सकते हैं। 3 बिलियन प्लस लोग, जस्ट इमेजिन। तो यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने एक स्टैंड लिया है, ये एक अच्छा स्टैंड लिया है, नो डाउट, राइट, भारत का स्टैंड काफ़ी अच्छा है। और ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में ऐसा है, या तो हम सब सेफ हैं या तो हम सब अनसेफ हैं, तो we have to think about it, right. खास करके ये जी सेवन देशों को पीएम मोदी साहब ने जो कहा उसके बारे में सोचने की ज़रूरत है।
मैमथ इश्यू, पायोनियर का ये आर्टिकल है। हाथी, हाथी is like you know the biggest animal in a jungle of Asia, right? हमारे means if you go to Africa तो वहाँ पर सबसे टॉलेस्ट चलो आपको uh, ये जिराफ देखने को मिलेगा, लेकिन uh, हमारे यहाँ पर तो सबसे बड़ा अगर कोई एनिमल है तो in terms of height, in terms of weight, everything, तो दैट इज हाथी। जर्नल फॉर नेचर कंजर्वेशन का एक रिपोर्ट आया है and you will be shocked to know this fact कि जो हमारा ह्यूमन वेस्ट है ना, जैसे कि प्लास्टिक, ग्लास, वायर्स, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमारे हाथियों के पेट में से उनका जो डंग है उसमें हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। रिसर्चर्स ने जो उत्तराखंड का फॉरेस्ट का फॉरेस्ट का एरिया है और उसके आजू बाजू का एरिया है, वहाँ पर जो डंग मिला, तो इस हाथी का जो डंग मिला तो इस डंग को जब एनालाइज किया तो पता चला कि 75 सैंपल्स जो लिए उसमें से वन थर्ड, यानी कि आप पकड़ लीजिए वन थर्ड यानी कि 66% जितने जो सैंपल्स हैं उसमें हमें प्लास्टिक पैकेजिंग और ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। दैट मीन्स कि अब हाथी जो हैं वो जो चीज़ें खा रहे हैं तो उसमें प्लास्टिक उनके सिस्टम का पार्ट बन चुका है, which is very very unfortunate. और हाथी के बारे में आपको पता होगा कि उनका जो एक्सक्रीमेंट है, उनका जो डंग है, वो सीड स्प्रेडिंग के लिए बहुत काम आता है। हाथी यहाँ पर खाते हैं और हाथी का ट्रैवलिंग बहुत लंबा रहता है, राइट, पानी के लिए, और पूरी सीजन टू सीजन यहाँ से वहाँ कितने सारे हज़ारों किलोमीटर यहाँ वहाँ हो जाते हैं हाथी। तो हाथी जो है ना वो जब चीज़ों को खाते हैं फिर वो उनका जो डंग है तो उसमें जो सीड्स हैं वो उनको फर्टिलाइज़र भी मिल जाता है, और जंगलों को स्प्रेड करने में हाथियों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो अब इमेजिन कीजिए कि अगर उनके डंग में प्लास्टिक और ग्लास और ये सारी चीज़ें हैं तो दूसरी स्पीसीज़ के पेट में भी ये सारी चीज़ें जाएगी। और जो ऐसे अनटेम्ड एरियाज़ हैं, यानी कि जो वर्जिन फॉरेस्ट है जहाँ पर इंसानों इंसानों का डर्ट, हमारी जो गंदगी है वहाँ पर नहीं पहुँची, अब उन सारी जगहों पर भी ये सारी चीज़ें जो हैं वो पहुँच जाएगी। अभी कुछ समय पहले एक रिपोर्ट आया था कि श्रीलंका में you know बीस हाथियों की मृत्यु हुई because of this plastic garbage and things. तो forest department, waste management department और लोगों को ये समझना चाहिए, राइट, एवरी इंडिविजुअल को ये समझना चाहिए, आप प्लास्टिक यहाँ वहाँ फेंकते हैं, आप अपना कचरा यहाँ वहाँ फेंकते हैं, राइट। हम सुबह उठकर पूजा प्रार्थना करते हैं और कहते हैं कि जो ईश्वर हैं वो पूरी ये सृष्टि जो है उसकी रक्षा करे एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें, which is very good thing. लेकिन हमारी एक्शन जो है वो हमारी प्रेयर्स के साथ मैच हो जाए तो कुछ हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मैं आप पर ही ब्लेम डाल रहा हूँ, राइट, मैं हम सब की बात कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं दूध का धुला हुआ, मैंने भी कितनी सारी गलतियाँ की ही होगी, राइट, यहाँ वहाँ कभी ना कभी कुछ ना कुछ, जब जहाँ जब से मीन्स एक आप होश संभाला है तब से तो चीज़ों को यहाँ वहाँ नहीं फेंका है, कोशिश तो वही रहती है, राइट। लेकिन नहीं, आई वुड से कि मेरी एक अच्छी आदत है, I don't throw waste here and there. अगर मैं कार में भी जा रहा हूँ and someone is eating something in the car, तो मैं उनको बाहर फेंकने नहीं देता हूँ, राइट। जो डोर पॉकेट्स होते हैं, आई टेल देम कि वहाँ पर डाल दीजिए, घर जाकर डस्टबिन में वो कचरा जो है डाल देंगे। तो ऐसे तो हैं, थोड़ा बहुत अवेयरनेस तो है ही, लेकिन फिर भी अगर हम सब, राइट, हम सब अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं उसको कम्प्लीटली फॉलो करें तो ये बेकसूर जो हमारे जानवर हैं वो नहीं मरेंगे, इज़न्ट इट? और हम हमारे जंगल को और नेचर को बचा पाएंगे। And that's everything in today's discussion dear friends. Thank you very much for watching this video. इस वीडियो को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। And I will see you soon. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।